हे एवरीवन, तो आज हम बनाएंगे सिर्फ दो चीज़ों से एकदम बहुत ही कुरकुरा चटपटा क्रिस्पी नाश्ता। ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, तो आपको कभी भी मन करे खाने का तो आप ये ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं और ये टिफिन में बच्चों को दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं poha ली हूँ, तो ये मीडियम साइज़ का poha है। तो यहाँ पे मैं एक कप ली हूँ और इसको अच्छे से आपको ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे मिक्सर जार ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे और एक फाइन सा पाउडर हम बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से ये ग्राइंड हो गया है, आप देख सकते हैं ये सूजी जैसा दिखता है ग्राइंड होने के बाद। तो इतना ही हमको ग्राइंड करना है। तो इससे हम चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे हम एक पैन ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे पानी। तो इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। तो एक कप मैं poha ली थी ना, तो उसे दुगुना पानी लेना है। दो कप पानी इसमें मैं डाली हूँ। तो इसमें हम डाल देंगे नमक, तो स्वाद अनुसार नमक इसमें हम डाल देंगे और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल इसमें मैं डाल दी हूँ। और उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे एक चम्मच चाट मसाला। अगर चाट मसाला ना हो तो इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं या आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इसको हम क्या कर रहे हैं, अच्छे से चला लेंगे और एक उबाल आने देंगे। तो यहाँ पे अच्छे से हम चला रहे हैं और धीरे धीरे इसमें उबाल आना शुरू हो चुका है। तो अच्छे से उबाल आ जाए उसके बाद हम जो ग्राइंड किए थे ना poha को, उसको हम डाल देंगे इसमें। और डालने के बाद आपको यहाँ पे लो फ्लेम कर देना है ताकि अच्छे से ये पक जाए और बहुत ही जल्दी ये पानी के ऑब्जॉर्ब कर लेती है। जब ये आप पीस करके आप डालेंगे तो बहुत ही जल्दी ये बाइंड होने लग जाता है। तो यहाँ पे आपको गैस को फ्लेम लो करके उसके बाद ही आपको यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे आपको लगातार चलाते रहना है इस तरीके से, आपको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, अच्छे से आपको चलाते रहना है। और ये जब तक चलाना है तब तक ये एक डो के फॉर्म में ना आ जाए, तो आपको इसी तरीके से चलाते रहना है। तो यहाँ पे मैं मीडियम फ्लेम कर दी हूँ और ये अच्छे से ये पक चुका है। बस थोड़ा सा हम और पका लेंगे और इसको हम थोड़ा सा अच्छे से पका करके ये जब पक जाएगा ना तो ये एकदम एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो ये धीरे धीरे ये अच्छे से आ, मतलब एक डो के फॉर्म में आना हो मतलब शुरू हो चुका है। तो इसी तरीके से हम चला लेंगे। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के aloo को मैंने यहाँ पे उबाल करके ग्रेट करके यहाँ पे रखी हूँ। तो यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके तब मैं इसको डाल दी हूँ। उसके बाद हम इसको अच्छे से चला लेंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। तो उसके बाद हम डाल देंगे हरी धनिया।
तो हरा धनिया डालने से ना बहुत ही यम्मी सा नाश्ता बनता है। तो इसको हम इसी तरीके से चला लेंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करके ऐसे चला लेंगे और अच्छे से ये आ, मिल चुका है ये हरा धनिया। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनता है। तो यहाँ पे एक बाउल में हम डाल करके ठंडा होने देंगे और ठंडा यहाँ पे हो चुका है। तो आपको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हल्का गर्म रहे। उसके बाद आपको अच्छे से यहाँ पे मसल लेना है यहाँ पे अच्छे से। उसके बाद यहाँ हाथों में हम ऑयल लगा लिए हैं ताकि ये जो मैं नाश्ता बनाऊँ तो ये हाथों में चिपके नहीं। तो इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ इसमें से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और हाथ में ऐसे रख करके और अच्छे से हम मसल लेंगे। उसके बाद हम नाश्ता बनाएंगे। तो नाश्ता आप कोई भी शेप में बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं टिक्की का शेप दे रही हूँ, इस तरीके से बना लीजिएगा, बहुत ही अच्छे से बन के रेडी हो जाता है और बहुत ही चिकना बन के रेडी होता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रैक्स नहीं आ रहे हैं इसमें। तो इसी तरीके से हम फिर से आपको बना कर दिखा रहे हैं। ये बहुत ही ईजी है बनाना। तो आप चाहें तो यहाँ पे सिलेंडर शेप दे सकते हैं, स्क्वायर शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टिक्की का शेप दे रही हूँ और ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा बन के रेडी हो गया है। इस तरीके से आप बनाकर रेडी कर लीजिएगा, बहुत ही यम्मी सा नाश्ता बनता है। तो इसी तरीके से हम सभी नाश्ते को बनाकर यहाँ पे रेडी कर लिए हैं। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं पैन में पहले से ही तेल गर्म होने के लिए रख दी थी, तो एक एक करके हम डाल देंगे। तो यहाँ पे आपको मीडियम फ्लेम पे आपको फ्राई करना है फ्रेंड्स। तो आपको जितना आए पैन में उतना इसमें आप डाल सकते हैं और आपको तुरंत पलटना नहीं है, थोड़ी देर के बाद आपको इसको अच्छे से पलट लेनी है। तो यहाँ पे आपको मीडियम फ्लेम पे आपको अच्छे से यहाँ पे फ्राई करना है और अच्छे से आपको जब ये अच्छे से सिक जाए उसके बाद आपको पलट लेना है। तो ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है फ्रेंड्स, इसको टाइम नहीं लगता फ्राई होने में, बहुत ही झटपट में ये रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनता है फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरीके से बनाना बहुत ही यम्मी सा बन के रेडी होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है ये सब ऐसा नाश्ता। तो इस तरीके से हम अलट पलट लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। तो इसको हम निकाल लेंगे और बाकी का नाश्ता को भी हम ऐसे ही मतलब फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम फ्राई यहाँ पे कर चुके हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे चलिए हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पे मैं सर्व की हूँ सॉस के साथ, आप चाहे हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take.